नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Lalit jyotish samadhan में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि जब भी किसी के घर में अचानक कोई भी भूत प्रेत बाधा आ जाती है तो अधिकतर लोग इसमें वो समझ नहीं पाते कि क्या करना चाहिए। और बहुत सी बार ऐसा होता है कि किसी ऐसे व्यक्ति से संपर्क नहीं हो पाता जो इन बातों के बारे में जानता हो और आप लोगों की समस्या का समाधान कर सके। कभी-कभी इस तरह की समस्याएं इतना रात में आती हैं कि व्यक्ति को रात गुजरने का इंतज़ार करना ही पड़ता है और तब तक बहुत बुरी हालत हो चुकी होती है। तो आज के वीडियो में हम कुछ ऐसे उपाय के बारे में बात करेंगे जो आप अपने घर में उस समय पर कर सकते हैं जिस समय पर आपको इस तरह की दिक्कत महसूस हो घर परिवार के किसी भी सदस्य को, या जो भी मैं सामान बताऊं उसको आप अपने घर में रखें, कोई खास सामान नहीं है, ताकि जब भी समस्या लगे तो आप इस उपाय को अपने घर में तुरंत कर सकें। ऐसे भाई और बहन जिनके साथ समस्या पहले से चली आ रही है वो भी इस उपाय को बेझिझक कर सकते हैं। आप सभी भाई बहनों को मैं कुछ ऐसे लक्षण बता रहा हूं जिन्हें देखकर आप ये जान सकते हैं कि ये व्यक्ति भूत प्रेत बाधा से ग्रसित है। इनमें से अगर कुछ लक्षण आपके घर परिवार के लोगों के साथ मैच होते हैं तो आप उनके लिए भी ये उपाय कर सकते हैं। अगर आप में से किसी भी भाई बहन के सारे रिश्ते अचानक खराब होते हुए चले जा रहे हैं, इनमें से कुछ रिश्ते ऐसे हों जो बहुत पुराने हों और वो अचानक किसी ऐसी बात पर टूट रहे हैं, तो समझ लीजिए ये किसी नकारात्मक ऊर्जा का ही प्रभाव आपके ऊपर आ गया है। अगर आप घर में तो ठीक रहते हैं लेकिन बाहर जाते ही आपकी तबीयत खराब होने लगती है या एक अनजान भय लगा रहता है, तो ये भी नकारात्मकता का एक लक्षण है। इसके हम अपोजिट में बात करें कि अगर आप बाहर तो ठीक रहते हैं लेकिन घर में आते ही आपका सर भारी हो जाता है या किसी प्रकार की कोई दिक्कत लगने लगती है, तो इसको आपको चेक करा लेना चाहिए। ये लक्षण है कि घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा हो सकती है। नकारात्मक ऊर्जा के कारण हस्बैंड और वाइफ में सोने से पहले काफ़ी अधिक झगड़ा हो जाता है। झगड़ा कभी-कभी हिंसा में भी बदल जाता है। जब वो झगड़ा समाप्त होता है तो ये बात समझ नहीं आती कि ये झगड़ा हुआ क्यों था।
लेकिन झगड़ा बहुत अधिक हो चुका होता है। अगर किसी भी भाई बहन का चलता हुआ काम अचानक बंद हो जाए, थोड़ा बहुत कम होना सामान्य है, लेकिन बंद हो जाए कोई काम, या आपकी बहुत पुरानी नौकरी छूट जाए, या किसी से वाद विवाद के कारण वो नौकरी छूट जाए और उसके बाद उस लेवल की जॉब आपको ना मिले, तो ये भी एक नकारात्मकता का लक्षण है। घर परिवार में आपके साथ अगर कोई ऐसा रिश्ता है जो बहुत अच्छा है और अचानक उसका स्वभाव बदलता हुआ जा रहा है, तो आपको ये नोटिस करने की कोशिश करनी चाहिए कि ये स्वभाव क्यों बदल रहा है या ये व्यक्ति बिल्कुल क्यों बदलता हुआ जा रहा है। या आपको अगर ऐसा लगने लगे कि ये परिवार का व्यक्ति परिवार के साथ बिल्कुल नहीं है, परिवार की प्रोग्रेस में पहले अच्छा था लेकिन अब ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता, या उसको वो बहुत लापरवाह हो गया है या हो गई है, तो इन चीज़ों को आपको चेक करा लेना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें उस व्यक्ति को उस परिवार से काटना चाहती हैं। कुल मिलाकर वो व्यक्ति उस परिवार की जो परवाह होता ही होती है बिल्कुल छोड़ देता है। शरीर पर नीले रंग के, काले रंग के या गहरे किसी भी रंग के अगर निशान अपने आप पड़ रहे हैं तो इनको ज़रूर नोटिस करें। पहले इसका डॉक्टरी इलाज कराएं, अगर उससे कुछ भी ठीक नहीं हो रहा तो आप ये मान के चलें कि कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। तो दोस्तों, ये कुछ लक्षण मैंने बताने का प्रयास किया। कोई भी भाई बहन इस तरह के लक्षण से भी अगर ग्रसित है तो वो भी ये उपाय कर सकता है। अब हम चलते हैं उन उपाय की तरफ जिनके लिए आज का वीडियो बनाया जा रहा है कि घर में जब अचानक किसी बच्चे पर, किसी बड़े पर अचानक बाधा होती है तो क्या करें। सबसे पहले तो आप देखिए, बिल्कुल भी हड़बड़ाएं नहीं, न तेज आवाज़ में बात करें, सामान्य आवाज़ में उस व्यक्ति से बात करें जिसको भूत प्रेत बाधा हो गई है। चिल्लाए नहीं, वो चिल्लाए उसे चिल्लाने दीजिए, कोई बात नहीं। आप सामान्य भाषा में बात करिए, जानने का प्रयास करिए कौन है कौन नहीं है, कहाँ से आया है, क्यों आया है। अगर आपको लगता है कि ये सब करने में आपको डर लगता है तो ऐसा ना करें। हाँ, कुछ बातें मैं बताता हूँ जो काफ़ी लोग बताते हैं कि व्यक्ति का अंगूठा दबा लीजिए, पैर का या हाथ का। ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि अगर आपका जब तक कम हुआ तो वो नेगेटिव एनर्जी आपके अंदर ट्रांसफ़र हो सकती है और आपको डायरेक्ट परेशान कर सकती है। अब देखिए, मैं कुछ चीज़ें बता रहा हूँ, वो आप करें। काले धतूरे की जो जड़ होती है उसको आप घर पर रखें।
ठीक है, आसानी से भी मिल सकती है आपके आसपास और थोड़े प्रयास करने से भी मिल सकती है, लेकिन इसे रखें। जो भी भूत प्रेत ग्रसित आदमी है, अचानक अगर बाधा हुई है तो आपको क्या करना है, उसकी बाह, वो जो जड़ है उसकी, उसके बाह में बांध देनी है ऊपर की तरफ। इससे भूत प्रेत बाधा में तुरंत निजात मिलता है। और ऐसा करने में कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बांधने से कोई चीज़ किसी के अंदर ट्रांसफ़र नहीं होती। अगला जो उपाय है वो ये है कि तुलसी पत्र, काली मिर्च दोनों आठ आठ लेनी है आपको, और सहदैया की एक जड़ आती है, ये लाकर रख लें। तीनों को एक तांबे के यंत्र में भर लें, ताबीज टाइप मिल जाते हैं तांबे के, और उसे धूप दिखा लें अपने इष्ट देव के नाम से। एक मिनट का प्रोसेस है ये। इसे उसे धारण करवा दें, ठीक है। तुलसी के पत्ते हो गए, काली मिर्च हो गई आठ आठ, और सहदैया की जड़ हो गई। तांबे के यंत्र में धूप दिखा के धारण करवा दें अपने इष्ट देव से प्रार्थना करके, इससे भी तुरंत राहत मिलती है। तीसरा जो उपाय है वो ये है, लहसुन एकड़िया होता है, उसके रस में हींग पीस लें और जो भूत प्रेत ग्रसित आदमी है उसको सुंघाएं। सुंघाते रहें तो वो जो चीज़ है उसके ऊपर हावी नहीं हो पाती। ऐसा आप कर सकते हैं। इसके अलावा और कुछ छोटी चीज़ें हैं, जैसे कि आप कपूर हो गया डायरेक्ट, ये सबके घर में होता है, इसकी एक पोटली बना के भी व्यक्ति को सुंघा सकते हैं। और घर में गूगल लोबान गंधक ये रखें और इसकी जो गोबर के कंडे को सुलगा के इसकी धुनी दें। जब आप इसकी धुनी देंगे उस व्यक्ति के आसपास, गंधक इसमें कम रखना, क्योंकि ज़्यादा गंधक रखने से आग लग जाती है उसमें, तो गंधक कम रखना। इसकी आप धुनी दोगे उस व्यक्ति को तुरंत, तो आपका जो सगा संबंधी है वही आपसे बात करेगा और भूत प्रेत बाधा नीचे चली जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ सामान बताए मैंने जो आसानी से आपको किसी पूजा पाठ वाली दुकान पे मिल जाएंगे, आप नाम लेके पूछोगे तो। रखें घर में इसे। अचानक कभी भी किसी भी व्यक्ति के घर में दिक्कत हो जाती है तो उनको समझ नहीं आता क्या करें, उस समय पर आप इन प्रयोग को करके देख सकते हैं। इसके अलावा अपने इष्ट देव पे अटूट विश्वास रखिए। घर परिवार के जो भी लोग जिस भी देवी देवता को मानते हैं उस समय में उस देवी देवता के मंत्र का जाप करते रहें। जल्द ही आपको राह दिख जाएगी कि अब क्या करना चाहिए, या कोई छोटी मोटी समस्या होगी तो वो तुरंत की तुरंत ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आज हमने बात करी कि घर में अगर अचानक दिक्कत हो जाए तो क्या करें जिससे कि आपको कोई बड़ा नुकसान ना झेलना पड़े।
दोस्तों, हमारे यहाँ Panchmukhi Hanuman Locket बनाया जाता है भूत प्रेत बाधा ग्रसित लोगों के लिए, जो गले में धारण करने से इस तरह की दिक्कतों से परेशानी मिलती है। माताओं और बहनों के लिए Mahakali raksha Kavach बनाया जाता है और बच्चों के लिए Bal Najar Raksha Kavach बनाया जाता है। अगर आपके घर परिवार में किसी प्रकार की दिक्कत परेशानी आपको लगती है नकारात्मक ऊर्जा की, तो हमारे यहाँ Abhimantrit Dhuni भी बनाई जाती है। जो भी भाई बहन इसे मंगाना चाहते हैं वो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके इसे मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Lalit jyotish samadhan पर पहली बार आए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो आपको पहले मिल सकें। अगर वीडियो आपको ठीक अच्छा पसंद आ रहा है तो अपने ऐसे सगे संबंधियों के साथ, यार दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ आपके साथ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।